कहानी उनचास, इस्तीफा आरंभ। दफ्तर का बाबू एक बेजबान जीव है। मजदूरों को आँखें दिखाओ तो वो त्योरियाँ बदलकर खड़ा हो जाएगा। कुली को एक डांट बताओ तो सिर से बोझ फेंक कर अपनी राह लेगा। किसी भिखारी को दुत्कारो तो तुम्हारी ओर गुस्से की निगाह से देखकर चला जाएगा। यहाँ तक कि गधा भी कभी कभी तकलीफ़ पाकर दो लत्तियाँ झाड़ने लगता है। मगर बेचारे दफ्तर के बाबू को आप चाहें आँखें दिखाएँ, डांट बताएँ, दुत्कारे या ठोकरे मारे, उसके माथे पर बल ना आएगा। उसे अपने विकारों पर जो आधिपत्य होता है, वो शायद किसी संयमी साधु में भी ना हो। संतोष का पुतला, सब्र की मूर्ति, सच्चा आज्ञाकारी, गरज उसमें तमाम मानवीय अच्छाइयाँ मौजूद होती हैं। खंडर के भी एक दिन भाग्य जगते हैं। दिवाली के दिन उस पर भी रोशनी होती है। बरसात में उस पर हरियाली छाती है। प्रकृति के दिलचस्पियों में उसका भी हिस्सा है। मगर इस गरीब बाबू के नसीब कभी नहीं जागते। इसकी अंधेरी तकदीर में रोशनी का जलवा कभी नहीं दिखाई देता। इसके पीले चेहरे पर कभी मुस्कुराहट की रोशनी नज़र नहीं आती। इसके लिए सूखा सावन है, कभी हरा भादो नहीं। लाला फतेहचंद ऐसे ही एक बेजबान जीव है। कहते हैं, मनुष्य पर उसके नाम का भी कुछ असर पड़ता है। फतेहचंद की दशा में ये बात यथार्थ सिद्ध न हो सकी। यदि उन्हें हारचंद कहा जाए तो कदाचित ये अत्युक्ति न होगी। दफ्तर में हार, ज़िंदगी में हार, मित्रों में हार, जीवन में उनके लिए चारों ओर हार और निराशाएँ ही थी। लड़का एक भी नहीं, लड़कियाँ तीन, भाई एक भी नहीं, भौजाइयाँ दो, गांठ में कौड़ी नहीं, मगर दिल में दया और मुरौवत। सच्चा मित्र एक भी नहीं। बत्तीस साल की अवस्था में बाल खिचड़ी हो गए थे। आँखों में ज्योति नहीं, हाजमा चौपट, चेहरा पीला, गाल पिचके, कमर झुकी हुई, न दिल में हिम्मत, न कलेजे में ताकत। नौ बजे दफ्तर जाते और छह बजे शाम को लौटकर घर आते। फिर घर से बाहर निकलने की हिम्मत न पड़ती।
दुनिया में क्या होता है, इसकी उन्हें बिल्कुल खबर न थी। उनकी दुनिया लोक परलोक जो कुछ था, दफ्तर था। नौकरी की खैर मनाते और ज़िंदगी के दिन पूरे करते थे। न धर्म से वास्ता था, न दीन से नाता। न कोई मनोरंजन था, न खेल। ताश खेले हुए भी शायद एक मुद्दत हो गई। जाड़ों के दिन थे, आकाश पर कुछ बादल थे। फतेहचंद साढ़े पाँच बजे दफ्तर से लौटे तो चिराग जल गए थे। दफ्तर से आकर वो किसी से कुछ न बोलते। चुपके से चारपाई पर लेट जाते और पंद्रह बीस मिनट तक बिना हिले डुले पड़े रहते। तब कहीं जाकर उनके मुँह से आवाज़ निकलती। आज भी प्रतिदिन की तरह वो चुपचाप पड़े थे कि एक ही मिनट में बाहर से किसी ने पुकारा। छोटी लड़की ने जाकर पूछा तो मालूम हुआ कि दफ्तर का चपरासी है। शारदा पति के मुँह हाथ धोने के लिए लोटा गिलास मांज रही थी। बोली, उससे कह दे, क्या काम है? अभी तो दफ्तर से आए हैं और अभी फिर बुलावा आ गया। चपरासी ने कहा, साहब ने कहा है, अभी बुला लाओ, कोई बड़ा ज़रूरी काम है। फतेहचंद ने खामोशी तोड़ी। उन्होंने सिर उठाकर पूछा, क्या बात है? शारदा, कोई नहीं, दफ्तर का चपरासी है। फतेहचंद ने सहम कर कहा, दफ्तर का चपरासी? क्या साहब ने बुलाया है? शारदा, हाँ, कहता है साहब बुला रहे हैं। ये कैसा साहब है तुम्हारा? जब देखो बुलाया करता है। सवेरे के गए गए अभी मकान लौटे हो, फिर भी बुलावा आ गया? फतेहचंद ने संभल कर कहा, जरा सुन लो, किस लिए बुलाया है? मैंने सब काम खत्म कर दिया है, अभी आता हूँ। शारदा, जरा जलपान तो करते जाओ, चपरासी से बातें करने लगोगे तो तुम्हें अंदर आने की याद भी न रहेगी। ये कहकर वो एक प्याली में थोड़ी सी दाल मोट और सेव ले आई। फतेहचंद उठकर खड़े हो गए, किंतु खाने की चीज़ें देखकर चारपाई पर बैठ गए और प्याली की ओर चाव से देखकर डरते हुए बोले, लड़कियों को दे दिया है ना? शारदा ने आँखें चढ़ाकर कहा, हाँ हाँ दे दिया है, तुम तो खाओ। उतने में छोटी लड़की आकर सामने खड़ी हो गई। शारदा ने उसकी ओर क्रोध से देखकर कहा, तू क्यों आकर सिर पर सवार हो गई? जा, बाहर खेल। फतेहचंद, रहने दो, क्यों डांटती हो? यहाँ आओ चुन्नी, ये लो, दाल मोट ले जाओ। चुन्नी माँ की ओर देखकर डरती हुई बाहर भाग गई।
फतेहचंद ने कहा, क्यों बेचारी को भगा दिया? दो चार दाने दे देता तो खुश हो जाती। इतने में चपरासी ने फिर पुकारा, बाबूजी, हमें देर हो रही है। शारदा, कह क्यों नहीं देते कि इस वक्त ना आएँगे? फतेहचंद, ऐसा कैसे कह दूँ भाई, रोजी का मामला है। शारदा तो क्या प्राण देकर काम करोगे? सूरत नहीं देखते अपनी। मालूम होता है छह महीने के बीमार हो। फतेहचंद ने जल्दी जल्दी दाल मोट की दो तीन फंकियाँ लगाई, एक गिलास पानी पिया और बाहर की तरफ़ दौड़े। शारदा पान बनाती ही रह गई। चपरासी ने कहा, बाबूजी, आपने बड़ी देर कर दी। अब जरा लपके चलिए, नहीं तो जाते ही डांट बताइएगा। फतेहचंद ने दो कदम दौड़कर कहा, चलेंगे तो भाई आदमी ही की तरह, चाहे डांट बताए या दांत दिखाएँ, हमसे दौड़ा नहीं जाता। बंगले ही पर है ना? चपरासी, भला वो दफ्तर क्यों आने लगे? बादशाह है कि दिल लगी? चपरासी तेज चलने का आदि था। बेचारे बाबू फतेहचंद धीरे धीरे जाते थे। थोड़ी ही दूर चलकर हाँप उठे। मगर मर्द तो थे ही, ये कैसे कहते कि भाई जरा और धीरे चलो। हिम्मत करके कदम उठाते जाते थे। यहाँ तक कि जांघों में दर्द होने लगा और आधा खत्म होते होते पैरों ने उठने से इनकार कर दिया। सारा शरीर पसीने में तर हो गया। सिर में चक्कर आ गया। आँखों के सामने तितलियाँ उड़ने लगी। चपरासी ने ललकारा, जरा कदम बढ़ाए चलो बाबू। फतेहचंद बड़ी मुश्किल से बोले, तुम जाओ, मैं आता हूँ। वो सड़क के किनारे पटरी पर बैठ गए और सिर को दोनों हाथों से थामकर दम मारने लगे। चपरासी ने इनकी ये दशा देखी तो आगे बढ़ा। फतेहचंद डरे कि शैतान जाकर न जाने साहब से क्या कह दे तो गजब ही हो जाएगा। ज़मीन पर हाथ टेक कर उठे और फिर चले, मगर कमज़ोरी से शरीर हाँफ रहा था। इस समय कोई बच्चा भी उन्हें ज़मीन पर गिरा सकता था। बेचारे किसी तरह गिरते पड़ते साहब के बंगले पहुँचे। साहब बंगले पर टहल रहे थे। बार बार फाटक की तरफ़ देखते और किसी को आते न देखकर मन ही मन झल्लाते थे। चपरासी को देखते ही आँखें निकाल कर बोले, इतनी देर कहाँ थे?
चपरासी ने बरामदे की सीढ़ी पर खड़े खड़े कहा, हुजूर, जब वो आए तब तो मैं तो दौड़ा चला आ रहा हूँ। साहब ने पैर फटकार कर कहा, बाबू क्या बोला? इतने में फतेहचंद अहाते के तार के अंदर से निकलकर वहाँ पहुँचे और साहब को सिर झुकाकर सलाम किया। साहब ने कड़क कर कहा, अब तक कहाँ था? चपरासी, आ रहे हैं हुजूर, घंटा भर में तो घर में से निकले। फतेहचंद ने साहब का तमतमाया चेहरा देखा तो उनका खून सूख गया। बोले, हुजूर अभी अभी तो दफ्तर से गया हूँ। जो ही चपरासी ने आवाज़ दी, हाजिर हुआ। साहब, झूठ बोलता है, हम घंटे भर से खड़े हैं। फतेहचंद, हुजूर, मैं झूठ नहीं बोलता। आने में जितनी देर हो गई हो, मगर घर से चलने में मुझे बिल्कुल देर नहीं हुई। साहब ने हाथ की छड़ी घुमाकर कहा, चुप रह सुअर, हम घंटा भर से खड़ा है, अपना कान पकड़ो। फतेहचंद ने खून का घूंट पीकर कहा, हुजूर, मुझे दस साल काम करते हो गए, कभी साहब, चुप रह सुअर, हम कहता है कि अपना कान पकड़ो। फतेहचंद, जब मैंने कोई कसूर किया हो? साहब, चपरासी, इस सुअर का कान पकड़ो। चपरासी ने दबी जबान से कहा, हुजूर, ये मेरे अफसर हैं, मैं इनका कान कैसे पकड़ूं? साहब, हम कहता है, इनका कान पकड़ो, नहीं हम तुमको हंटरों से मारेगा। चपरासी, हुजूर, मैं यहाँ नौकरी करने आया हूँ, मार खाने नहीं, मैं भी इज्जतदार आदमी हूँ। हुजूर अपनी नौकरी ले लें, आप जो हुक्म दे वो बजा लाने को हाजिर हूँ, लेकिन किसी की इज़्ज़त नहीं बिगाड़ सकता। नौकरी तो चार दिन ही की है, चार दिन के लिए क्यों जमाने भर से बिगाड़ करें? साहब अब क्रोध को न बर्दाश्त कर सके, हंटर लेकर दौड़े। चपरासी ने देखा यहाँ खड़े रहने में खैरियत नहीं है तो भाग खड़ा हुआ। फतेहचंद अभी तक चुपचाप खड़े थे। साहब चपरासी को न पाकर उनके पास आया और उनके दोनों कान पकड़कर हिला दिए। बोला, तुम सुअर गुस्ताखी करता है, जाकर ऑफ़िस से फ़ाइल लाओ। फतेहचंद ने कान हिलाते हुए कहा, कौन सी फ़ाइल लाऊं हुजूर? साहब, फ़ाइल फ़ाइल, और कौन सी फ़ाइल? तुम बहरा है, सुनता नहीं, हम फ़ाइल माँगता है। फतेहचंद ने किसी तरह दिलेर होकर पूछा, आप कौन सी फ़ाइल मांगते हैं?
साहब, वही फ़ाइल जो हम माँगता है, वही फ़ाइल लाओ, अभी लाओ। बेचारे फतेहचंद को अब कुछ पूछने की हिम्मत न हुई। साहब बहादुर एक तो यूँ ही तेज मिजाज के थे, इस पर हुकूमत का घमंड और सबसे बढ़कर शराब का नशा। हंटर लेकर पिल पड़ते तो बेचारे क्या कर लेते। चुपके से दफ्तर की तरफ़ चल पड़े। साहब ने कहा, दौड़कर जाओ, दौड़ो। फतेहचंद ने कहा, हुजूर, मुझसे दौड़ा नहीं जाता। साहब, ओ तो तुम बहुत सुस्त हो, हम तुमको दौड़ना सिखाएगा। दौड़ो, पीछे से धक्का देकर। तुम अब भी नहीं दौड़ोगे? ये कहकर साहब हंटर लेने चले। फतेहचंद दफ्तर के बाबू होने पर भी मनुष्य ही थे। यदि वो बलवान होते तो उस बदमाश का खून पी जाते। अगर उनके पास कोई हथियार होता तो उस पर ज़रूर चला देते। लेकिन उस हालत में तो मार खाना ही उनकी तकदीर में लिखा था। वो बेतहाशा भागे और फाटक से बाहर निकलकर सड़क पर आ गए। फतेहचंद दफ्तर न गए, जाकर करते ही क्या? साहब ने फ़ाइल का नाम तक न बताया। शायद नशे में भूल गया। धीरे धीरे घर की ओर चले, मगर इस बेइज्जती ने पैरों में बेड़ियाँ सी डाल दी थी। माना कि वो शारीरिक बल में साहब से कम थे, उनके हाथ में कोई चीज़ भी न थी, लेकिन क्या वो उसकी बातों का जवाब न दे सकते थे? उनके पैरों में जूते तो थे, क्या वो जूतों से काम न ले सकते थे? फिर क्यों उन्होंने इतनी जिल्लत बर्दाश्त की? मगर इलाज ही क्या था? यदि वो क्रोध में उन्हें गोली मार देता तो उसका क्या बिगड़ता? शायद एक दो महीने की सादी कैद हो जाती। संभव है दो चार सौ रुपए जुर्माना हो जाता, मगर इनका परिवार तो मिट्टी में मिल जाता। संसार में कौन था जो इनके स्त्री बच्चों की खबर लेता? वो किसके दरवाजे हाथ फैलाते? यदि उनके पास इतने रुपए होते जिनसे उनके कुटुंब का पालन हो जाता तो वो आज इतनी जिल्लत ना सहते। या तो मर ही जाते या उस शैतान को कुछ सबक ही दे देते। अपनी जान का इन्हें डर न था। ज़िंदगी में ऐसा कौन सुख था जिसके लिए वो इस तरह डरते? ख्याल था सिर्फ़ परिवार के बर्बाद हो जाने का। आज फतेहचंद को अपनी शारीरिक कमज़ोरी पर जितना दुख हुआ, उतना और कभी न हुआ था। अगर उन्होंने शुरू ही से तंदुरुस्ती का ख्याल रखा होता, कुछ कसरत करते रहते, लकड़ी चलाना जानते होते तो क्या इस शैतान की इतनी हिम्मत कि वो उनका कान पकड़ता? उसकी आँखें निकाल देते? कम से कम इन्हें घर से एक छुरी लेकर चलना था, और न होता तो दो चार हाथ जमाते ही पीछे देखा जाता। जेल खाना ही तो होता या और कुछ।
वो ज्यों ही आगे बढ़ते थे त्यों त्यों उनकी तबीयत अपनी कायरता और बांधेपन पर और भी झल्लाती थी। अगर वो उचक कर दो चार थप्पड़ लगा देते तो क्या होता? यही ना कि साहब के खानसा में बैरे सब उन पर पिल पड़ते और मारते मारते बेदम कर देते। बाल बच्चों के सिर पर जो कुछ पड़ती पड़ती, साहब को इतना तो मालूम हो जाता कि किसी गरीब को बेगुनाह जलील करना आसान नहीं। आखिर आज मैं मर जाऊँ तो क्या हो? तब कौन मेरे बच्चों का पालन करेगा? तब उनके सिर जो कुछ पड़ेगी वो आज ही पड़ जाती। तो क्या हर्ज था? इस अंतिम विचार ने फतेहचंद के हृदय में इतना जोश भर दिया कि वो लौट पड़े और साहब से जिल्लत का बदला लेने के लिए दो चार कदम चले। मगर फिर ख्याल आया, आखिर जो कुछ जिल्लत होनी थी वो तो हो गई। कौन जाने बंगले पर हो या क्लब चला गया हो। उसी समय उन्हें शारदा की बेकसी और बच्चों को बिना बाप के हो जाने का ख्याल भी आ गया। फिर लौटे और घर चले। घर में जाते ही शारदा ने पूछा, किस लिए बुलाया था? बड़ी देर हो गई। फतेहचंद ने चारपाई पर लेटते हुए कहा, नशे की सनक थी और क्या? शैतान ने मुझे गालियाँ दी, जलील किया। बस यही रट लगाए हुए था कि देर क्यों की। निर्दयी ने चपरासी से मेरा कान पकड़ने को कहा। शारदा ने गुस्से में आकर कहा, तुमने एक जूता उतार कर दिया नहीं सुअर को? फतेहचंद, चपरासी बहुत शरीफ है। उसने साफ़ कह दिया, हुजूर, मुझसे ये काम न होगा। मैंने भले आदमियों की इज़्ज़त उतारने के लिए नौकरी नहीं की। बस उसी वक्त सलाम करके चला गया। शारदा, यही बहादुरी है। तुमने उस साहब को क्यों नहीं फटकारा? फतेहचंद, फटकारा क्यों नहीं? मैंने भी खूब सुनाई। वो छड़ी लेकर दौड़ा। मैंने भी जूता संभाला। उसने मुझे कई झड़ियाँ जमाई। मैंने भी कई जूते लगाए। शारदा ने खुश होकर कहा, सच? इतना सा मुँह हो गया होगा उसका? फतेहचंद, चेहरे पर झाड़ू से फिरी हुई थी। शारदा, बड़ा अच्छा किया तुमने, और मारना चाहिए था। मैं होती तो बिन जान लिए ना छोड़ती। फतेहचंद, मार तो आया हूँ, लेकिन अब खैरियत नहीं है। देखो क्या नतीजा होता है। नौकरी तो जाएगी ही, शायद सजा भी काटनी पड़े। शारदा, सजा क्यों काटनी पड़ेगी? क्या कोई इंसाफ करने वाला नहीं है? उसने क्यों गालियाँ दी? क्यों छड़ी जमाई?
फतेहचंद, उसके सामने मेरी कौन सुनेगा? अदालत भी उसी की तरफ़ हो जाएगी। शारदा, हो जाएगी, हो जाए, मगर देख लेना, अब किसी साहब की यह हिम्मत ना होगी कि किसी बाबू को गालियाँ दे बैठे। तुम्हें चाहिए था कि जो ही उसके मुँह से गालियाँ निकली, लपक कर एक जूता रसीद कर देते। फतेहचंद तो फिर इस वक्त ज़िंदा भी ना बच सकता। ज़रूर मुझे गोली मार देता। शारदा, देखी जाती, फतेहचंद ने मुस्कुराकर कहा। फिर तुम लोग कहाँ जाती? शारदा, जहाँ ईश्वर की मर्ज़ी होती, आदमी के लिए सबसे बड़ी चीज़ इज़्ज़त है। इज़्ज़त गंवाकर बाल बच्चों की परवरिश नहीं की जाती। तुम उस शैतान को मारकर आए होते तो मैं गरूर से फूली नहीं समाती। मार खाकर आते तो शायद मैं तुम्हारी सूरत से भी घृणा करती। यूँ जबान से चाहे कुछ भी ना कहती, मगर दिल से तुम्हारी इज़्ज़त जाती रहती। अब जो कुछ सिर पर आएगी, खुशी से झेल लूँगी। और अब कहाँ जाते हो? सुनो सुनो, कहाँ जाते हो? फतेहचंद दीवाने होकर जोश में घर से निकल पड़े। शारदा पुकारती रह गई। वो फिर साहब के बंगले की तरफ़ जा रहे थे। डर से सहमे हुए नहीं, बल्कि गुरूर से गर्दन उठाए हुए। पक्का इरादा उनके चेहरे से झलक रहा था। उनके पैरों में वो कमज़ोरी, आँखों में वो बेकसी ना थी। उनकी काया पलट सी हो गई थी। वो कमज़ोर बदन, पीला मुखड़ा, दुबले बदन वाला, दफ्तर के बाबू की जगह अब मर्दाना चेहरा, हिम्मत से भरा हुआ, मज़बूत गठा और जवान था। उन्होंने पहले एक दोस्त के घर जाकर उसका डंडा लिया और अकड़ते हुए साहब के बंगले पर जा पहुँचे। इस वक्त नौ बजे थे। साहब खाने की मेज पर थे, पर फतेहचंद ने आज उनकी मेज पर से उठ जाने का इंतज़ार न किया। खानसामा कमरे से बाहर निकला और वो चिक उठाकर अंदर गए। कमरा प्रकाश से जगमगा रहा था। ज़मीन पर ऐसी कालीन बिछी हुई थी जैसी फतेहचंद की शादी में भी नहीं बिछी होगी। साहब बहादुर ने उसकी तरफ़ क्रोधित दृष्टि से देखकर कहा, तुम क्यों आया? बाहर जाओ। क्यों अंदर चला आया? फतेहचंद ने खड़े खड़े डंडा संभाल कर कहा, तुमने अभी फ़ाइल मांगा था? वही फ़ाइल लेकर आया हूँ। खाना खा लो तो दिखाऊँ। तब तक मैं बैठा हूँ। इत्मीनान से खाओ। शायद ये तुम्हारा आखिरी खाना होगा। इसी कारण खूब पेट भरकर खा लो।
साहब सन्नाटे में आ गया। फतेहचंद की तरफ़ डर और क्रोध की दृष्टि से देखकर काँप उठे। फतेहचंद के चेहरे पर पक्का इरादा झलक रहा था। साहब समझ गए, ये मनुष्य इस समय मरने मारने के लिए तैयार होकर आया है। ताकत में फतेहचंद उनके पासंग भी नहीं था, लेकिन ये निश्चय था कि वो ईंट का जवाब पत्थर से नहीं, बल्कि लोहे से देने को तैयार है। यदि वो फतेहचंद को बुरा भला कहते हैं तो क्या आश्चर्य है कि वो डंडा लेकर पिल पड़े। हाथापाई करने में यद्यपि उन्हें जीतने में जरा भी संदेह नहीं था, लेकिन बैठे बिठाए डंडे खाना भी कोई बुद्धिमानी नहीं है। कुत्ते को आप डंडे से मारिए, ठुकराइए, जो चाहे कीजिए, मगर उसी समय तक जब तक वो गुर्राता नहीं। एक बार गुर्राकर दौड़ पड़े तो फिर देखें आपकी हिम्मत कहाँ जाती है। यही हाल उस वक्त साहब बहादुर का था। जब तक यकीन था कि फतेहचंद घुड़की, गाली, हंटर, ठोकर सब कुछ खामोशी से सह लेगा, तब तक आप शेर थे। अब वो त्योरियाँ बदले, डंडा संभाले, बिल्ली की घात लगाए खड़ा है। जबान से कोई कड़ा शब्द निकला और उसने डंडा चलाया। वो अधिक से अधिक उसे बर्खास्त कर सकते हैं। अगर मारते हैं तो मार खाने का भी डर है। उस पर फौजदारी में मुकदमा दायर हो जाने का अंदेशा। माना कि वो अपने प्रभाव और ताकत से अंत में फतेहचंद को जेल में डलवा देंगे, परंतु परेशानी और बदनामी से किस तरह न बच सकते। एक बुद्धिमान और दूरंदेश आदमी की तरह उन्होंने कहा, ओह, हम समझ गया, आप हमसे नाराज़ हैं। हमने क्या आपको कुछ कहा है? आप क्यों हमसे नाराज़ हैं? फतेहचंद ने तन कर कहा, तुमने अभी आध घंटा पहले मेरे कान पकड़कर और मुझे सैकड़ों ऊल जलूल बातें कही थी। क्या इतनी जल्दी भूल गए? साहब, मैंने आपका कान पकड़ा। हाँ हाँ क्या मज़ाक है। क्या मैं पागल हूँ या दीवाना? फतेहचंद तो क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ? चपरासी गवाह है, आपके नौकर चाकर भी देख रहे थे। साहब, कब की बात है? फतेहचंद अभी अभी कोई आध घंटा हुआ। आपने मुझे बुलाया था और बिना कारण मेरे कान पकड़े और धक्के दिए थे। साहब, ओ बाबूजी, उस वक्त हम नशा में था। बैरा ने हमको बहुत दे दिया था। हमको कुछ खबर नहीं। क्या हुआ? माय गॉड, हमको कुछ खबर नहीं। फतेहचंद, नशे में अगर तुमने मुझे गोली मार दी होती तो क्या मैं मर न जाता? अगर तुम्हें नशा था और नशे में सब कुछ माफ़ है तो मैं भी नशे में हूँ। सुनो मेरा फैसला। या तो अपने कान पकड़ो कि फिर कभी किसी भले आदमी के संग ऐसा बर्ताव न करोगे, या मैं आकर तुम्हारे कान पकड़ूँगा। समझ गए कि नहीं? इधर उधर हिलो नहीं, तुमने जगह छोड़ी और मैंने डंडा चलाया। फिर खोपड़ी टूट जाए तो मेरी खता नहीं। मैं जो कुछ कहता हूँ, वो करते चलो। पकड़ो कान। साहब ने बनावटी हँसी हंसकर कहा, वेल बाबूजी, आप तो बहुत दिल लगी करता है। अगर हमने आपको बुरी बात कही तो हम आपसे माफ़ी माँगता है। फतेहचंद, डंडा तौल कर, नहीं, कान पकड़ो। साहब आसानी से इतनी जिल्लत ना सह सके। लपक कर उठे और चाहा कि फतेहचंद के हाथ से लकड़ी छीन ले। फतेहचंद गाफिल ना थे। साहब मेज पर से उठने भी ना पाए थे कि उन्होंने डंडे का भरपूर और तुला हुआ हाथ चलाया। साहब तो नंगे सिर थे ही, चोट सिर पर पड़ी, खोपड़ी भन्ना गई। एक मिनट तक सिर को पकड़ने के बाद बोले, हम तुमको बर्खास्त कर देगा। फतेहचंद, इसकी मुझे परवाह नहीं, मगर आज मैं तुमसे बिना कान पकड़वाए नहीं जाऊँगा। कान पकड़कर वादा करो कि फिर किसी भले आदमी के साथ ऐसी बेअदबी न करोगे, नहीं तो मेरा दूसरा हाथ पड़ना ही चाहता है। ये कहकर फतेहचंद ने फिर डंडा उठाया। साहब को अभी तक पहली चोट न भूली थी। अगर कहीं ये दूसरा हाथ पड़ गया तो शायद खोपड़ी खुल जाए। कान पर हाथ रखकर बोले, अब आप खुश हुआ? फिर तो कभी किसी को गाली न दोगे? कभी नहीं। अगर फिर कभी ऐसा किया तो समझ लेना, मैं कहीं बहुत दूर नहीं हूँ। अब किसी को गाली न देगा। अच्छी बात है, अब मैं जाता हूँ। आज से मेरा इस्तीफा है। मैं कल इस्तीफा लिखकर भेजूँगा कि तुमने मुझे गालियाँ दी, इसलिए मैं नौकरी नहीं करना चाहता। समझ गए? साहब, आप इस्तीफा क्यों देते हैं? हम तो बर्खास्त नहीं करता, फतेहचंद। अब तुम जैसे पाजी आदमी की मातहती नहीं करूँगा। ये कहते हुए फतेहचंद कमरे से बाहर निकले और इत्मीनान से घर चले। आज उन्हें सच्ची विजय की प्रसन्नता का अनुभव हुआ। उन्हें ऐसी खुशी कभी प्राप्त नहीं हुई। यही उनके जीवन की पहली जीत थी। कहानी उनचास। इस्तीफा समाप्त।